Hi friends and welcome back to another video और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं MIUI 12 तो MIUI 12 की जो development है वो बहुत तेजी से start कर दी गई है और MIUI 12 की जो features है अब उनको MIUI 11 की जो beta roams है उनके अंदर test करना भी शुरू कर दिया गया है और आज हम दोस्तों बात करने वाले हैं MIUI 12 के theme store के बारे में इसको हमने अपने phone के अंदर install कर लिया है और मैं सच बता रहा हूँ जो आप अपने phone के अंदर theme store यूज करते हैं जो अभी आप अपने phone के अंदर use कर रहे हैं वो इसके आगे कुछ भी नहीं है उसके अंदर कुछ भी features हमें नहीं मिलते हैं इसके अंदर दोस्तों हमें काफी सारे न्यू फीचर्स मिलते हैं और यह सभी फीचर्स बहुत ज़्यादा एडवांस है अगर आप दोस्तों इस Theme Store को यूज़ करेंगे इन Features को यूज़ करेंगे पुराना वाला Theme Store दिखाना चाओंगा यह वो Theme Store है जो दोस्तों आपको अपने फोन के अंदर आभी आप यूज़ कर रहे होंगे मेरा मतलब M.I.U.E. 11 वाला यह Theme Store है और यह इसका आपको यूज़र इंट पर देख सकते हैं काफी आदा ओल्ड है अभी कुछ दिन पहले इसके अंदर एक अपडेट भी आया था अगर आप लोगों ने उसको करा हो तो लेकिन अपडेट करने के बाद भी ऐसा कोई बड़ा चेंज तो हमें इसमें नहीं मिला था बट दोस्तो ये जो थीम स्टोर है ये दोस्तो काफी आदा एडवांस है और ये थीम स्टोर अभी फिलाल बीटा टेस्टिंग में है इसका जो downloading link है वो मैंने आपको description में दे रखा है वहाँ से आके download कर सकते हैं तो चलिए इसको अभी हम अपने phone के अंदर update कर लेते हैं simply आपको download करना है और जो भी आपका theme store है उसके आप पर इसको आप upgrade कर सकते हैं अपग्रेट करने के बाद जब आप अपने phone का theme store अप open करते हैं तो यहाँ पर user interface बिल्कुर new आपको मिलेगा सबसे पहले एक notice हाएगा इसको आप पढ़ सकते हैं कुछ features को आप यहाँ पर देख सकते हैं agree आपको यहाँ पर करना है तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा ringtone का option fonts का भी option आपको यहाँ पर मिल जाएगा काफी सारे option है और जैसे की new theme store है तो इसके अंदर आपको new fonts new wallpaper, new themes, सब कुछ आपको new मिलेगा और अगर आप user interface देखेंगे तो देखें बहुत जादा advance कर दिया है और काफी आदा unique भी यह लगता है इसके बाद अगर आप नीचे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पर आपको categories का option मिलेगा और my account का अगर आप categories पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें themes की categories मिलती है और यह देखेंगे इसमें कुछ चीज़े loading नहीं होती है और इसके बाद अगर आप my account पर क्लिक करते हैं my account पर दोस्तों पूरा उसका user interface चेंज कर दिया गया है इसमें आपको काफी सारा new जो अगर आप देखते हैं काफी सारे new features भी यहाँ पर हमें मिलते हैं और इसके अंदर बिलकुर एक new look भी आपको मिलेगा अगर आप themes पर क्लिक करेंगे तो इसको भी पूरी तरह से change कर दिया गया यहाँ पर import का option दे दिया है पहले इसको यहाँ से हटा दिया गया था अगर आप कोई भी themes पर क्लिक भी करते हैं तो इसके अंदर भी जो UI है उसको भी पूरा तरह से बदल दिया है तो पहले से बहुत ज़्यादे यह smooth हो गया है अगर बात करें दोस्तों कुछ advanced feature की अगर हम theme lap हैं यहाँ पर आप क्लिक करतें तो इसके अंदर एक option मिलेगा transparent wallpaper का देखें यह एक बहुत ज़्यादा advanced feature है इसके अंदर कुछ और option को भी आप add कर दिया है यह काफी सारे लोगा problem था वो भी आप यहाँ पर select कर पाएंगे इसके बाद इसमें हमें एक option मिलता है wallpaper slideshow का wallpaper slideshow दोस्तों यह भी एक हमें new feature मिलता है इसके अंदर हम lock screen wallpaper slideshow को यूज कर सकते हैं और home screen wallpaper को तो इसमें क्या है कि दोस्तों प्लस पर जब आप click करते हैं तो इसमें आप कुछ wallpaper को select कर सकते हैं अपने जो photos हो सकते हैं या फिर wallpaper और उन wallpaper को आप randomly बदलवा सकते हैं additional settings में जब हम जाएंगे तो change wallpaper का time का option मिलेगा 15 minute या फिर day का और जब आप यहाँ पर उसकी order of slide को select कर देंगे उसके बाद वो home screen या lock screen से अपने आप wallpaper बदलते रहेंगे और भी आपको option मिलते हैं जैसे कि आप देखेंगे फेवरेट का या फिर items I like का और अगर आप दोस्तों यहाँ पर customize theme को देखते हैं इसको भी पूरा तेरा से काफी ज़्यादा बदल दिया है तो theme store को दोस्तों काफी ज़्यादा improve कर आए काफी ज़्यादा advance भी कर दिया है फिलाल दोस्तों यह तो transparent wallpaper वाला फीचर है यह आपको काफी ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि यह दोस्तों एक बहुत ज़्यादा बड़या फीचर आपको मिलेगा तो फिलाल तो दोस्तों theme store में थोड़ी बद प्रॉब्लम से आपको देखने को मिल रही है बट लेकिन दोस्तों मैंने आपको बताए यह फिलाल भी टेस्टिंग के लिए है और आपको दोस्तों जब M.I.U.A. 12 आएगा वहाँ पर आपको यह theme store मिलेगा जब आप इसको properly यूज़ कर पाएंगे तो अकर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक कीज़े शेर कीज़े अपने फ्रेंड के साथ चैनल पर फर्स टाम आया तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग